नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है वीडियो के अगले भाग में। हम डिस्कस कर रहे थे Underground माइनिंग से रिलेटेड Mining Terminologies को। हमने SHAFT, ADIT और HANNG WALL and FOOT WALL को डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट हमारी, नेक्स्ट जो हमारी टर्म है वो है DRIVE या DRIFT। तो शुरू करते हैं। DRIFT, it is a horizontal tunnel parallel to the strike of the lode or vein, but can be located in the country rock on any side of the lode. कहने का मतलब है कि इस डायग्राम से आप हम समझते हैं कि ये हमारी ओर बॉडी है जिसे हमें एक्सकवेट करना है, खनन करना है जिसका हमें। ये हमारा ग्राउंड सरफेस है, इसके नीचे ये हमारी ओर बॉडी है और ये हमने पहली SHAFT बनाई नीचे तक जाने के लिए। अब इसी में यही निकालना है, यहीं पे अगर हम खोदना शुरू कर देंगे तो हमारे लिए इसको निकालना बहुत मुश्किल होगा। ये वैसा ही हो जाएगा कि जिस पेड़, जिस शाख पे बैठे हैं उसी को काटना। तो उससे बेटर है कि यहाँ हम एक SHAFT बनाएँ, SHAFT बना के यहाँ से हम एक पैरेलल टनल बना के इस ओर तक पहुँचते हैं। तो वो टनल, हॉरिजॉन्टल टनल जो कि लोड की या वेन की स्ट्राइक के पैरेलल होती है और उस तक पहुँच जाती है हमें लोड तक, जो कि कंट्री रॉक के अंदर। कंट्री रॉक किसे बोलेंगे? ये हमारी जहाँ पर लोड या हमारा जो हमारा ओर जहाँ पर डिपॉजिट हुआ है जिस रॉक के अंदर, उसको बोलते हैं कंट्री रॉक। तो इस कंट्री रॉक के अंदर जो हॉरिजॉन्टल पैरेलल टनल्स बनाई है हमने, जो कि लोड और वेन की स्ट्राइक के अलोंग है और कंट्री रॉक के अंदर हैं, किसी भी साइड में हो सकती है, वो लोड की इस तरफ भी हो सकती है, इस तरफ भी हो सकती है, उनको बोलते हैं हम DRIVE या DRIFT। इस डायग्राम में आप यहाँ देख सकते हैं, ये DRIVE हमने डायग्राम में दिखा रखी है, ये लोड के एकदम पास में। और ये दो तरह की हैं, footwall drive drift and hanging wall drift. When the drift is made in the footwall side of the vein, it is known as footwall drift, and when the drift is made in the hanging wall side of the vein, it is known as hanging wall drift. जब वेन के HANNG WALL side में जो DRIFT बन रही है उसको बोलते हैं हम HANNG WALL DRIFT, और जो FOOT WALL side में बनती है उसको बोलते हैं हम FOOT WALL DRIFT। ये यहाँ पे तीन आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है LEVEL। LEVEL is the tunnel in the ore body or vein which follows the strike. अब जो हम ओर बॉडी तक पहुँचने के लिए इस, ये हमारी इस डायग्राम में हमने देखा है कि ये ओर बॉडी, ये हमारी मेन SHAFT, इससे पहुँचने ओर बॉडी तक, तो ये जो टनल्स होती हैं जो ओर बॉडी तक पहुँचती हैं उनको बोलते हैं हम LEVEL। एक्चुअली LEVEL और DRIFT में आप थोड़ा कंफ्यूजन है।
लेकिन LEVEL से आप यूँ समझ लीजिए कि एक ग्राउंड सरफेस से नीचे जिस LEVEL में हमारा काम हो रहा है उस, उसी वहीं से ये वर्ड उठ के आया है कि इस LEVEL में ये काम हो रहा है, ज़मीन से कितना नीचे, LEVEL 1 पे, LEVEL 2 पे, LEVEL 3, LEVEL 4, किस LEVEL पे काम हो रहा है वही LEVEL है। और ये ओर बॉडी के अंदर वाले एरिया को मेनली बोलते हैं हम कि यहाँ पे LEVEL है, कि इस LEVEL पे काम हो रहा है। वो टनल जो और बॉडी के अंदर कंस्ट्रक्ट हो रखी है वो ये यहाँ से यहाँ तक ये तो कंट्री रॉक में आ गई, कंट्री रॉक के बाद जो ओर के अंदर आ रहा है, जहाँ पे जिस LEVEL पे हमारा काम हो रहा है, जिस LEVEL से हम एक्सकेवेट करके मटेरियल को बाहर ला रहे हैं, उस LEVEL को हम बोलते हैं LEVEL। इसको बेटर आप अगर कभी Underground माइनिंग में जाने का मौका मिलेगा तब आप इसे बेटर तरीके से समझ सकते हैं। और साथ में है in coal mining this is termed as LEVEL gallery. और कोल माइनिंग की अगर बात करें तो वहाँ हम LEVEL को LEVEL गैलरी बोलते हैं। नेक्स्ट है cross cut. Cross cut in mining unstratified deposit. अब अगर अनस्ट्रेटिफाइड डिपॉजिट्स के अंदर माइनिंग हो रही है, the term cross cut is used to describe a tunnel और DRIVE which leads from the SHAFT, ये मिसप्रिंट हो गया, SHAFT और LEVEL and passes through the country rock in order to intersect the lode. अब अनस्ट्रेटिफाइड रॉक के अंदर हम बात करें अगर माइनिंग की, तो CROSS CUT किसे बोलेंगे कि टनल और DRIVE which leads from the SHAFT और LEVEL and passes through the country rock in order to intersect the lode. मतलब SHAFT से या किसी LEVEL से हॉरिजॉन्टल जो टनल्स निकल रही हैं उन टनल्स को लोड तक पहुँचने के लिए जो काम आ रही हैं उनको हम बोलते हैं CROSS CUT। इस डायग्राम में क्लियर हो रहा है कि ये जो SHAFT है और ये लोड है, तो इसके बीच में ये CROSS CUT है। इनिशियल जो हमारा डायग्राम था उसमें हम देख सकते हैं, अभी यहाँ देख सकते हैं कि ये CROSS CUT यहाँ से लेके यहाँ तक और ये LEVEL वेन के या लोड के जो अंदर है यहाँ बोला है LEVEL। अगर इस यहाँ बात करें तो ये LEVEL है, ये सब लेवल्स हैं और ये फुट, फुटवेल DRIVE. ये ड्रिफ्ट, CROSS CUT और LEVEL में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा हमेशा ही। नेक्स्ट है RAISE एंड WINZE। अब जब हम किसी LEVEL पे काम कर रहे हैं तो उस LEVEL में हम एक्सकेवेशन या तो ऊपर की तरफ कर सकते हैं या नीचे की तरफ। जैसे इस डायग्राम में देखें कि ये हमारा ओर बॉडी था, इस ओर बॉडी में हम इस LEVEL में यहाँ एंटर हुए। अब हमें ये ओर बॉडी को एक्सट्रैक्ट करना है तो या तो हम ऊपर से खोदेंगे या हम नीचे से खोदना शुरू कर सकते हैं LEVEL के। तो जब हम ऊपर की तरफ खोदते हैं, यहाँ इस डायग्राम में अगर ध्यान से देखिए छोटा सा में जो सेकंड LEVEL, ये LEVEL से ऊपर की तरफ अगर हम खोदते हैं, ये दिख रहा है, तो जब हम ऊपर की तरफ रेज करते हैं या ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो इसको बोलते हैं हम रेज, और जब हम नीचे की तरफ जाते हैं खोदते हुए तो इसको बोलते हैं winze. When from a level in lode or ore body an excavation is made upward, यहाँ ध्यान से देखिए, upward in the lode to meet the level above, जो इससे ऊपर का LEVEL है, इस LEVEL से हमने ऊपर की तरफ खोदना शुरू किया और ऊपर के LEVEL को मिलने के लिए, मिलाने के लिए इस तरह का जो एक्सकेवेशन है इसको हम बोलते हैं RAISE। और वहीं WINZE किसे बोलेंगे? When from a level in lode or ore body an excavation is made downward in the lode to meet the level below, नीचे वाले बिलो जो LEVEL है उससे मिलने के लिए जो ऊपर से हम खोदना शुरू करते हैं, नीचे की तरफ बढ़ते हैं, इसको बोलते हैं हम WINZE। नेक्स्ट है ओर बीन। ओर बीन किसे कहते हैं? It is a storage or broken ore near the shaft is known as ore bin. एक ओर बीन जैसे डस्टबिन है वैसे ही बीन मतलब एक दान, जहाँ पे हम डस्टबिन में हम कचरा डालते हैं, ओर बीन में हम ओर डालते हैं। सारा ओर जो टूटा हुआ, जो ब्रोकन ओर है उसको हम एक जगह इकट्ठा करते हैं पूरी माइंस का। क्यों इकट्ठा करते हैं? क्योंकि हर जगह से हम ट्रांसपोर्टेशन नहीं करेंगे, एक पर्टिकुलर स्पॉट पे हम सारा इकट्ठा करेंगे और वहाँ से ट्रांसपोर्ट करके हम ग्राउंड सरफेस के ऊपर लाते हैं। जैसे इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ये पूरा का पूरा यहाँ से ओर को एक्सट्रैक्ट किया, एक्सकेवेट किया और यहाँ ओर बिन में डाल दिया। यहाँ ये इकट्ठा रहेगा और यहाँ से ये SKIP के थ्रू ऊपर ट्रांसपोर्ट होगा। यहाँ से ये डोर ओपन होंगे, इसमें अंदर आ जाएगा, इसको भर लेंगे और ये बाहर कर देंगे। यहाँ इस डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ ये ओर बीन है, हम्म, जी सर, ये ओर बीन यहाँ शो कर रखा है यहाँ पे, और इसके बाद ये फिल होकर यहाँ से फिल होके ऊपर चला जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे बाकी बची टर्म्स को। Thanks for watching.